कि नमस्कर दोस्तों आपको बहुत दोस्तों स्वागत में आज हम बात करने वाले बेश्ट एंड चीप वेब होस्टिंग के बारे में अब देखे काफी यूजर मुझे बार-बार पूस्टा रहे थे कि कौन सी वेब होस्टिंग हमारे लिए बर्फेक है अगर हम वर्डप्र तो यह सब को जाने के लिए वीडियो देखते रहे हैं अब देखिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको क्लिर कर देना चाता हूँ कि जो आज की हमारी कंपरेशन रहेगी वो रहेगी लो प्राइसिंग हाई प्रफूमस इसके मतलब कि मैं आपको एसी वेब होस् आप जार्याट करते हैं और नमबर वन पर डिचेल ऊश्ब देखिया क्योन करzd доступ क्यों कि मेरेपाँ से डिजिटाल ऊचन को लेका कुछ एक प्रेशन है अब मैंने डिचेल ओशन को मैं काफ ही समय से यूज़ करता रहे हूँ तो इसलिए मैं डिचेल अट को सब से पहले करें चेक करने हैं तो वीडियो के डिस्क्रिशन में आपको लिंक मिलेगी वहां चाहिए अब आसा ने इसके सभी प्लान के बारे में जान सकते हो अब देखे सबसे बेले मैं आपको एक्सम्पल देखाना चाहता हो कि जो डिजिटल ओशन का मैं कापी समय से यूज़ करता आ रहूं इसमें से दब देखे सबसे पहले वीडियोंग.com यह डिजिटल ओशन में है इसका बाद दूसरी ओन्रोड.com यह भी डिजिटल ओशन में है और तीसरी वीपीड.com यह भी डिजिटल ओशन में मैंने होउस्ट करके रखे और इसका परफॉमस बहुत ही अचाह है वी अब देखिए वीडियो हमारे डीटेल में होने वाला है तो आपको देखे पूरा वीडियो देखना है अब मैं आपको डीटेल में समझाता हूँ कि डीजिटिल ओशन किस तरह से वर्क करता है किस तरह से आपको इसमें वड़प्रेस और आपकी वेब्सेड लॉंच करनी है अ अब देखे सबसे पहले मैं डीजिटल ओशन को क्यों रखा अब देखे इसकी परफॉमस इसकी स्पीड यह सब कुछ बहुत ही परफेक है दूसरी होश्टिंग के कंपेर में अब देखे सबसे पहले हम बात करते कि जो इसका सीपेश्ट प्लान है वो फाइव डॉलर पर मत तो मेरे ख्याल से जिदनी भी मैं आपको जो आज रिकमर्ड करूगा इसमें से हाई परफॉमस और चीप रेट में डीजिटल ओशन ही आपको मिलेगा अब देखे इसमें आपको वन जीबी रेम मिलेगी इसके बाद एक सीपीव मिलेगा और इसके बाद 25 जीबी हार्डिक् है एक SSD चैक रहाइक होते हैं एक SSD जैसे कि दूसरी वैश्टिंग कि बात करेंगे बाद में सिब्लो छोडे ये इसके बाद Golfset ये इसके बाद GoDaddy ये सभी जो वैचोड आपको SSD मिला यान कि जो इसके तक है कंपर में लो प्रफॉमस इसके बाद यदे के ट्रांसपर आपको ड्रोप्लेट आपको क्रेड करना पड़ता है ड्रोप्लेट करने के बाद आपको इसमें wordpress या तो आपकी जो custom website को launch करना पड़ता है तो जैसे कि मैं आपको पहले बता है इस सब्सक्वारे में वीडियो ओलेडी बना चुका हूँ आपको देखना तो वीडियो को इसके आपको मिलते हैं इसके बाद इसमें आपको 1GB मेम्री मिलते हैं अब हम इसके दिछ की दिश्ट के बात करो हैं तो इसके अंदर जो एक ही डिसएड़ंटेसिस की अगर आपको इसमें सी पेनल का यूज करना है तो अलग से आपको कुछ पयाई करना पड़ेगा जैसे कि इसमें आपको cPanel इंस्टोल करना है तो मेरे खाल से $10 per month वाला plan आपको सूज करना पड़ेगा इसके अंदर आपको cPanel मिलेगा और अलग से आपको cPanel इसमें इंस्टोल करना पड़ता है तो यह complicated work होता है अब देखिए हम बात करते कि आपको इसे कैसे manage करना है अब लिए आपको कुछ ज्यादा नहीं करना है लेकिन सभी के वीडियो मैंने और रड़ी बना चुका हूँ कुछ complicated work नहीं है अगर आप अपनी wordpress की website launch करना जाते हो तो यह सबसे based आपके लिए digital ocean ही रहेगा और मैं सबसे ज्यादा आपको highly digital ocean ही recommend करूँगा क्योंकि यह सबसे high performance देता है और इसकी pricing भी सबसे low है तो मेरे खाल से आपको digital ocean का सूस करना जाए इसकी link आपको वीडियो को मिलेगी वहां जाके आपको इसकी pricing check कर सकते हो यगर आपको पसंद आता है तो आप एक plan को सूस करके आसान से start कर सकते हो और आपको जैसे आप description लिंक मिले किसे widget आपको इसमें क्या करना है यह सब के बारे में और इसकी support की बात करते हैं तो आपको email tools report मिलता है इसके अलवा इसके बहुत ही सारे tutorial लवल पर है इसके मदे से आसान सब digital ocean का use कर सकते हो तो यह हो गया सबसे पहला हमारा web hosting product digital ocean अब जाखिए shared hosting नहीं है यह totally आपकी खुद की होश्टी कहेगी यहन की virtual private server तो इसकी performance जो दूसरी hosting इसके compare में बहुत ही अच्छे रहेगी तो मेरे खाल साब समझ में आगे होगा कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हो जैसे कि आप खुद का आपका VPS server launch करोगे तो इसके अंदर आपकी खुद की website रहेगी तो आपको कोई जो इसकी speed की attention लेने की हैं इसके बाद हम number of website की बात करें तो इसके अंदर आप unlimited website host कर सकता हो जितनी भी website आप होस्ट करना चाहा हो कर सकता हो लेकिन प्रोब्लम यह रहेगी कि जो इसकी आपकी CPU की performance थोड़ी लो रहेगी तो मेरे खाल से अगर आप WordPress यूज करत नमर टू पर है namechip.com अब देखे namechip को मैंने दूसरे नमर पर क्यों रखा अब देखे namechip का भी मैं यूज कर चुका हूँ सबसे बेले में आपको example दिखाता हूँ कि namechip का मैंने already use किया है इसमें से namechip ने हम जो यूज किया था वह सबसे बेली website है computerhats.com जो की currently running है इसक मैं आपको namechip को दूसरे नमर पर recommend करता हूँ अब देखे इसकी pricing के बात करें तो मेरे खाल से इसकी pricing भी आपके लिए बहुत ही अच्छी रह सकती है अगर आप जो starting है यानकि आपने अभी भी आपका blog start किया है आप beginner है तो जहिस्ट आपको namechip.com विजिट करना है इसके link आपको video description में मिलते हैं वहाँ जाके भी इसकी प्लान आप चेक कर सकते हो अब देखे नेमचिप के हम बात करें और सबसे पहले में आपको बता है इस तरह से जो आज का वीडियो पूरा देखना बहुत ही जरूरी है अब देखिए आपको सबसे पहले वाला प्लान आपको करना है इसके अंजार आपको क्या-क्या-facility मिलते हैं इसके अंदर आप देखिए तीन वेबसेट होश्ट कर सकते हो इसके बेकिन में आपको शीपने का कंट्रोन मिलेगा इसके बाद आपको लाइफ चेट सपोर्ड मिलेगा तो आपके लिए अचार है सकता है लेकिन इसम इसी प्रफोमस वाली आपको डेक्स मिलेगी , इसके बाद हम इसकी तो टेकरिकनिकल स्पेसिक्वेजन की बात करेंगे , तो आप नीचे देखोगे तो देखे आप अपना माौस का करसर देखे इस तरह से आप स्क्रोल कर एगगो तो स्क्रोल करते ही रिजाओगे तिनी प्रेशिक्रिपेशन आपको इसमें मिलते हैं आप देखें हम डेटल में बात करते हैं कि आपको इसे कैसे यूज करना है अगर आप अपनी वर्टपरेस की वेबड़ स्टार्ट करना जाती है तो मेरी खासी आपके लिए बहुत ही परफेक है इसमें आपको तीरी वेब इस्टार्ट कर सकते हैं लेकिन अगर हम नेम स्टार्ट यूज करते हैं तो इसके अंदर च्रह आप पर तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपको कुछ complicated work नहीं करना देखिए यह सभी फैसलीट आपको पहले वाले प्लान के अंदर मिलती है बहुत ही सारी फैसलीटी है कुर हम प्राइसिंग के बाद करें तो प्राइसिंग भी बहुत तिल्लो है तो आप इसका यूज कर सकतो हो अगर आप उपनी जो वेबसाट स्टार्ट करना चाहत हो तो इस से अब मंचली भी पार्शाइज कर सकते हो इसरी उर इसलिटी कर सकतो को यहाँ पर दिखाया देगा और इसके बाद एक खास बाद यह है नयमचिप के अंदर कि जब देखे मैंने नेівपकी ukaust बिल्कुल frozen की थि तो इसके कभी में काफ़ी समय से यूज़ करता रहू मैंने आपको सबसे बहुत भी दिखाई इस तरह से तो आपको करना कुछ भी नहीं है नेमचिप को एक बर विजिट करना है वहां जाएक आपको चेक करना है कि जो कौन सा जो प्लान आपके लिए परफे करेगा अजर स्टार्टिं तो देखिए ये सभी आपको प्लान यहां पर मिल जागे लेकिन मैं आपको पहले बता इस तरह से अगर आपको जो थोड़ा भी आपके पांस Linux का knowledge है अगर आपको कुछ Command वरने करना आता है तो मैं आपको अभी भी Highly recommend करूगा ये सभी hosting है इसके के अश्र सिक अंधर में आ यह सब आपको आसाणी से सभी होस्टिंग में मिलतेगा है तो हम बात करें वो है Linux होस्टिंग तो इसके अंदर द्याटाबेस विगरे तो आपको डिफोल मिलता है यह सब्वेस तो आपको इसके अंदर आसानी से मिलतेगा इसके बाद दो one-click script के में बात करें तो WordPress धूमला डूपल यह सभी स्क्रीप आपको बेलकुल फ्रीमे मिलते हैं इसका यूज कर सकते हो तो यह हो गया नेमचीप आपको जर्च करना कुछ भी नहीं है यह नेमचीप पर आना है और वहां पर आपको सबसे पहला वाला प्लान आपको देखना इसका अंजरा मंतले भी यह नेमचीप आता है तो आप इसका भी सूज कर सकता हो इसके बाद तीसरे नमर पर है ब्लूहोस्ट.in या डॉटकोम आप जो भी कहो यह इंडियन वर्जन है इसका भी यूज कर सकता हो अब देखिए ब्लूहोस्ट का मैंने यूज तो नहीं किया लेकिन ब्लूहोस्ट ज है वह यूज करता है तो मेरे खाल से जो इसका प्रफॉमस काफी अच्छा है इसके अंदर भी आपको वन क्लिक इस्टोलेशन वर्डपरेस वगिर सब कुछ मिलता है अब हम इसकी पैसे के बात करें तो देखिए इसमें आपको पावरफुल सीपन का कंट्रोल मिलता है इसक हम सपोर्ट की बात करें और unlimited website की बात करें तो दो कि सबसे पहला जो प्लान है इसके अंदर मेरे खाल से आप सिंगल डॉमेन यान की एक ही website होस्ट कर सकतो लेकिन इसका प्रफॉमस अचा रहेगा लोग प्राइस हाई प्रफॉमस में आपको पहले बताई सरा से इसमें आप सिंगल website होस्ट कर सकतो इसका हाई प्रफॉमस सर्वर आपको मिलेगा इसके मुद्ध से आसानी साप अपनी website को होस्ट कर सकतो लेकिन मैंने तो सबसे पहले आपको दो रिकमेंड की है जैसे की डिजिटल ओशन और नेमची तो मेरे खाल से जब तक मैं आपको तो रिकमेंड करूगा यह दोनों में से आपको सुस करना जाए ताकि आसानी से आपकी website को मेलेज कर सकते लेकिन इसके अलवा भी आपके पांस जो ओप्शन रहता है वह है ब्लू होस्ट डोट इन तो इसके बाद हम परफॉमस वगिर की बात करें तो यह भी आपके लिए बहुत अच्छ रह सकता है इसके बाद हाडवर और इसके बाद इंफार्ट्रक्शर के बात करें तो इसके अंदर जो आपको काफी समय से बहुती ओल्ड कंपनी है ब्लू होस्ट डोटेन तो इसका व्यूज कर सकते हो इसके अदर आपको सपोर्ट और अच्छा मिलता है आप डारेक्टली क लिवर्पोन मिल सकता है मैं आपको सबसे पहले बता इस तरह से इसमें दर आपको 2 database center मिलते हैं इंडिया और यूएस तो इसमें आपसुष कर सकते हों तो इसका भी प्लान आप चेक कर सकता हो जर्ष्ट मेन आपको एक देखिए जर्ष्ट ये आपके लिए information के लिए इस website को म और मेरे खाल से इसकी प्रफॉमस बहुत ही अच्छी है नमर फॉर पर होस्ट गोटर डोट है अब देखिए यह बहुत ही बड़ी जो वेब होस्टिंग कमने हैं लेकिन अब देखिए हमने यहां पर इसे फॉर नमर पर क्यों रखा हैं क्योंकि खास कुछ मेरा इसके साथ कु कर सकते हैं अब देखिए इसमें से अब स्टार्ट करते हैं कि अगर आपको बीगिनर आपकी वेबसर्ट आपको होस्ट करने हैं तो सबसे पहला प्लान है इसके अंदर देखिए 99 पर मंथ इसमें आपको सिंगल डॉमिन मिलेगा तो जो 10GB हार्डिक्स मिलेगी इसके बाद 100 अब देखिए यह जो डेटिकेट आएपी हैं वह आपको डिजिटल ओशन में आपको सबसे पहले बताए था कि जो डिजिटल ओशन के अंदर आपको सभी फैसलिटी जिदनी भी मैं आपको वेब होस्टिं को कंपर करकर दिखा रहा हूं जिसमें आपको फैसलिटी मिलते है यह सभी फैसलिटी आपको डिजिटल ओशन में जर्श्ट फाइव डूर में मिलते हैं जैसे के अनलिमिटेड वेबसाइड इसके बाद 25GB SSD हाड़ डिक्स इसके बाद अनलिमिटेड इमेल अकाउंट अब देखिए इसके साथ आप जो हो का भी यूज़ कर सकते हो तो आपक आपके पांसे कर रस्ता है कि आप होश्ट गोटर का भी यूज़ कर सकते हो तो इसमें मैंने देखिए सभी प्रसे के पिशन आपको दिखा देखिए कि आप इसमें सिंगल डॉमेन होश्ट कर सकते हो 10GB आपको इसमें हाड़ डेक्स मिलेगी मेरे खाल से यहां पर कुछ क्ल था कि आप डारीइकली वर्प्रस के प्लान सुस करके आप अपनी व्रटप्रस की वैफसराल लॉ्च्ट लेकिन बास में अगर आपकी वर्टप्रस की वैश्रव अचे-तार्य से थल गई अब बाद 5 नमर पर आता है A2 hosting अब देखिए इसके अंदर आपको कितनी बहुत ही सारी टेक्निकल स्पैसिक के फिशन मिलते हैं इसी रिजन से मैंने इस वीडियो में इसे इंक्लूड किया है अब देखिए जैसे आप वो जाओगे तो इसके अंदर आप देखिए टेक्निकल प्रश्च के जाओगे तो सबसे पहला प्लान है इसके अंदर वन वेप्सेट होस्ट कर सकते हो इसके बाद 5 डेटाबेस बना सकते हो इसके बाद आपको इसमें कितनी सारी प्रश्च के प्रश्चन मिलते हैं इसके आप एक एक करके चेक कर सकते हो देखिए फ्री सर्टिफ मार के वो सभी परसे के पिशन आपको इसमें आसान इसे मिल जाएगे तो देखिए यह हो गया एक टू होस्टिंग इसका भी यूज कर सकतो हो देखिए इसके साथ मेरा कुछ खापी एक सब्सक्राइज नहीं है इसका मलत कि मैंने इसे कभी यूज नहीं किया लेकिन जर्च मै बात कर तो देखिए मैंने वीडियो में इंक्लोड करने के लिए आपको बाता है लेकिन दूसरी होस्टिंग के कम पर में बात करें तो मेरे खाल से ये कुछ नूर्मल वोस्टिंग कर जाएगी दो हमने पहले बताया से यह सब भी होस्टिंग आपके लिए बहुती अच्छ के बार में देखिए यहां पर देखा कि जो एटो होस्टिंग डोड़कों में वह फास्टेस्ट वेब होस्टिंग है तो में भी हो सकती है आप एक बार चेक करके जा सकते कि आपको इसमें क्या क्या प्लान वगिरे मिलते हैं अब देखिए इसके सबसे पहले प्लान में हम करें कि आपको क्या मिलता है देखिए इसमें अब सिंगल कर सकते हों यह आपके लिए खास बात रह सकते हैं कि अगर आपकी वेब्समें कुस आफ्स्टोर करता हों जैसिकी मोवी हो गई इसके बाद भी ज़्यादा फैले तो आपके लिए एक यह तो होस्टिंग पर प्रप मिलती है यह सब कुछ बार में और खास बात यह है कि इसमें money back guarantee आपको मिलती है अगर आपने इसका plan purchase किया इसके बाद आपको 15 दिन के बाद ऐसा लगा कि जो कुछ खास अच्छा नहीं है तो डारिक लिए आप इसे cancel करके आपकी जो जितनी भी अपने इस पैसे इसमें लगए थे वह आप वापस लेया सकते हो तो यह होगी money back guarantee तो इसलिए मैंने जो ato hosting.com को इसमें include किया था कि अगर आपको इससी hosting performance इसकी services वगएर कुछ अच्छा नहीं लगा कापी समय के बाद अब देखिए यहां कुछ time limit नहीं है anytime आप money back guarantee का use कर सकता हो तो मेरे खाल से आपके लिए रह सकता है कि अगर आपका इसको किसी भी प्लान को परसेद नहीं करना है फिर इससा आपको cancel करना है तो आपकी जो इतनी भी money है वो आपको वापस मिल सकते है तो यह भी आपके लिए बहुत ही अच्छा रह सकता है तो अध्याओ मेरे दना च्पके औरि ऑखकार से ृटो जो सकते हैं और फ्की आपका एक्सकारी वापस अनी boy मेरे गारे निवेलियो सचन्य और देखिए धो तो अब हम यहां पर करते हैं hosting.in तो इंडियन वर्जन ओपन होगा इसके अंदर भी आप अपनी जो वेबसेट को होस्ट कर सकते हो अब देखें स्टार्टिंग में एक समय था कि जब आप अपनी वेबसेट इसके अंदर आप बिल्कुल फ्री में आपकी खुद की वेबसेट अब जहीं होस्ट करना चाहता हो तो डायर्क लिए सिंगल वेबसेट जोइस्ट वन नाइंटी नैन में आप इसे लॉंच कर सकतो इसके अपने खुद की सिंगल वेबसेट कर सकते हो यानि के एक वड़ीप्रस इस्टोलेशन इसमें 10GB डिश्पेस में लेगी तो जी बेंड इसके बाद इसका वेब बिल्डर पावर्फुल सी पैनल और यूजर फ्रेंडली एक्सेस मेनेजर तो इसका सब्वोट विगर कुछ अच्छा रह सकता है तो यह हो कि या होस्टिंगर डोट इन इसका वेब यूज कर सकता हूं इसके अंदर देखिए मोर एडवांस फिचर की से बात करें तो यहां पाइब देखिए मूहां को इससे को करके दिखाता हूं कि इसमें आप वन सब्यूंस अब धेकर एक सबसेटल का मतल्री एक है कि आप दोसरी बोर्ष्ट फैंपैर के वहां बात करें तो आपके लिए कि इस सब्यूंस सब्यूंस एड़ नहीं कर सकते इसके बाद 15 सोफ्टर है जीसे की wordpress हो गया Drupal हो गया मेज़न हो गया इसके बाद मल्टेपल PSP वरजन जो latest PSP वरजन वह आपको मिलेगा इसके बाद देखिए कि एनिटाइम मुझे गरंटी तो संद गरंटी मिलते हैं इसके मतलब कि आपने विस्टिंग तक यूज की अब आपको लगा कि इसका मुझे यूज नहीं तो आप इससे कंसल करके आपके पेस्पेश से वापस ले सकते हो तो ये भी आपके लिए खास बात हो सकती है तो उरला बेक गरेंटी वाले होस्टिंग परसाद करने में आपको बहुत ही बेनिफी में सकता है जैसे कि आपको लगा कि इसका कोई परफॉर्मस वगर अच्छा नहीं है तो डारिक लिए आप इससे क्यांसल करके और आप अपने लिए कभी भी आपकी जितनी भी मनी आपने सर्वर की अब देखिए वीडियो में मैंने यह नहीं आपको जो जितना सिंपल वह आपको समझाने की कोशिच की अब देखिए सबसे बेरे मैंने वीपेस को इंक्लूर किया था इसका रिजन यह है कि मैं ओल्रेड़ी वीपेस का यूज करता हो और आपके लिए अगर आप स में तरे थैंक यू फर वसिंदे वीडियो